हेल्दी रहने के लिए हमें क्या खाना चाहिए और कौन से फ्रूट्स और विजटेबल्स खाये की बॉडी को कम्प्लीट न्यूट्रिशन मिलता रहे ऐसे कई कोशन्स का अंसर फूड एक्सपर्ट्स ने खोज निकाला है वे मानते हैं कि प्लेट में जितने ज्यादा कलर्ड फ्रूट्स और विजटेबल्स होंगे हेल्थ भी उतनी ही अच्छी रहेगी लेमन, पाइनापल, अलो कैपसिकम जैसे अलो वेजटेबल्स में विटमिन सी और करोटनाइड प्रेचुर मात्रा में होने से बॉडी में स्वेलिंग, अलर्जी को रोकने में स्किन हेल्थ के लिए और ऑस्टियो पोरसिस को कम करने में मदद करता है स्ट्रॉबेरी, रैस्बबेरी, टोमेटो, तर्बूज, लाल गोबी जैसे वेजटेबल्स में फाइटो केमिकल्स और लाइकोपीन केमिकल्स होने से सन के अल्ट्रा वाइलेट रेस से स्किन की रक्षा कर स्किन को ग्लोइंग रखते हुए लिवर हेल्थ के लिए भी बेहतर माने जाता है ब्रॉकली, गोबी, पालक जैसी ग्रीन वेजटेबल्स में वाइटमिन बी और मिनरल्स होते है इनमें ल्यूटिन नामक फाइटो केमिकल भी होते है जो लिवर को हिल्दी रखता है ग्रीन वेजटेबल्स खाने से ही नहीं देखने से भी ब्लेट प्रेशर कंट्रोल होता है ब्लैक ग्रेप्स, ओनियन, पर्पल कलर्ड कैबिज, ब्रिंजॉल, ब्लूबेरी जैसे वाइलेट कलर्ड वेजटेबल्स में अंटी ऑक्सिदेंट्स भरपूर मात्रा में होते है जो heart diseases और cancer की आशंका को कम करते है और body में bacteria को जमा होने से भी रोकते है ऐसे हर colored vegetable या fruit के अलग-अलग advantages होने से food experts advise करते है कि हर दिन सभी colors के fruits और vegetables हमारे डाइट में शामल होना चाहिए ताकि body को सभी vitamins और minerals मिले अलग-अलग fruits और vegetables से बरी हुई colorful plate आँखों को अच्छी दिखती है और वो health के लिए तो अच्छी ही है इसलिए colorful plate body के साथ सब आँखों के लिए भी अच्छी है See you again with a new topic in Global Encyclopedia Till then take care and have a nice day